नमस्कार दोस्तों, क्या एंडिया गडबंधन तूटने वाला है? और एंडिया सहीयोगी दल क्यों नाराज है? अठारवी लोग सबाग, चुनाव में एंडिया ने फून बहुमत हासिल करके अपनी सरकार बना लिया है इंडिया गडबंधन को 292 सीट मिली, वहीं विपक्ष को इंडिया गडबंधन को केवल 234 सीट ही मिल पाई पर इस बार का चुनाव बहुत ही खास था, क्योंकि बड़े सालों बाद चुनाव खतम होने के बाद EVM पर सवाल नहीं हो थे देश में सबसे जादा सीट जीतने वाली पार्टी भाजपा है, जो बिलकुल खुश नहीं थी क्योंकि उन्हें इस बात का दुख था कि हमें पून बहुमत नहीं मिल पाई और इंडिया गडबंदन इस बात से बहुत खुश है कि हम सब ने मिलकर भाजपा को फून बहुमत लाने से रोक लिया परदान मंतरी मोदी ने रविवार को तीसरी बात परदान मंतरी पद की शपत ली पियम मोदी के साथ 30 कैविनेट मंतरी 5 राज्य सोतंतर प्रवार और 36 राज्य मंतरी ने भी शपत ली रुवात में हर जगा से यही सुनाई में आ रहाता कि जेडियू ने रेल मंतराले मांगा है या टीडीपी ने सड़क एवं परिवान मंतराले मांगा है परदेश के सारे बड़े मंतराले भाजपा के पास ही हैं जैसे ग्रह मंतराले, विदेश मंतराले, वित मंतराले, रक्षा मंतराले, तड़क और प्रिवाहन मंतराले और रेल मंतराले और अभी तक लोग सवा इस फीगर पर 10 नहीं हुआ है यह पद किस्पों मिलेगा है कि हमारे 77 चुनाव जीत कर आये हैं और हमें कैबिनेट में एक भी मंत्राले नहीं मिला स्री रंग बांडे का खहना है कि एक तरफ चिराग पासवान जीतनरान मान जी और एटेडी कुमार स्वामी की पार्टी को कम सीट मिलने पर भी कैबिनेट मंत्रा ले दे दिया गया हमारे पास साथ सांसाद हैं उसके बास पहले एक ही राजय मंत्री दिया गया, कुछ समय पहले अजीद पवार ने भी मंत्री पद ना मिलने पर नाराज भी दिखाई थी, तो ऐसे में इस गड़बंदन का सरकार चलाना आसान नहीं होगा, वेफक्षी पार्टे ने भी भाजपा पर जम कर आरोप लगाए, कि भाजपा ने अपने सयोगी दल को जुंजुना मंत्रा ले पकड़ा दिया, और हम चाहते हैं कि लोगसभा स्पीकर पद उनके सयोगी दल को ही मिले, अब आपको क्या लगता है क्या एंडी अपना कार्यकाल पूरा कर पाईगी या बीच में ही तूट जाएगी, और लोगसभा स्पीकर प